Hello and welcome to cook with Premlata. आज आप सबका मेरे चैनल में स्वागत है और आज मैं प्याज भाजी, चना दाल और मटर की सब्ज़ी बनाने जा रही हूँ। तो उसके लिए मैंने कढ़ाई पे तेल लिया है, कढ़ाई को गरम कर लिया है, उसमें तेल लिया है और तेल को अच्छी तरह से गरम करना है और उसमें मैंने पाँच से छः लहसुन के कलियाँ को महीन महीन काट के डाला है और उसमें एक बड़ा प्याज भी डाला है और उसको थोड़ा लाल करके आपको भूनना है। और मैंने आधा किलो जैसे प्याज की भाजी ली है, उसको अच्छी तरह से फाइनली चप करिए। आप लोग थोड़ा बड़ा भी कट कट कर सकते हैं और छोटा भी कट कर सकते हैं। आपकी इच्छा है, आप जैसा कट करना चाहे करिए और उस हिसाब से करना है। मैंने फाइनली चप किया है और उसके बाद उसको अच्छी तरह से धोया है और धोने के बाद इस तरह से मैं इसको बनाने जा रही हूँ और उसमें मैंने इस चना दाल लिया है। चना दाल मैंने हाफ़ कटोरी ली है मट और मटर मैंने एक कटोरी ली है। तो दोनों को मिक्स करके मैं बनाऊँगी और ये बहुत ही अच्छा लगा था, टेस्ट में बहुत अच्छा लगता है। आप भी इसको ट्राई ज़रूर करिएगा, घर पे बनाइएगा और बना के मैं जितनी भी रेसिपी बताती हूँ आप लोग प्लीज़ घर पे ज़रूर ट्राई करिएगा और ट्राई करके मेरे साथ कमेंट शेयर करिएगा, अच्छा लगता है सुन के। और ये देखिए मेरा इसी तरह से, ये देखिए मटर मैं डाल रही हूँ, कटोरी, एक कटोरी है मेरा, जिस कटोरी में मैंने चना दाल डाला है उसी कटोरी से मैंने इसको किया है। तो वो आधा कटोरी चना दाल था और एक कटोरी मटर था। और आप चाहे तो चना दाल और मटर को बराबर बराबर भी डाल सकते हैं। और इसी तरह से इसको मैं मैं अच्छी तरह से भूंजूँगी। और ये देखिए बहुत अच्छी तरह से मेरा ये लाल हो रहा है। और जैसे ही मटर थोड़ा भुंजाने लगता है तो मटर में, मटर अपना छिटकने लगता है, तो आप बहुत ध्यान रखिएगा। इस समय मटर जैसे जैसे भुंजाते जाएगा तो मटर छीटा, छीट पड़ता है, ऊपर उछलने लगता है, तो आप उस समय थोड़ा ध्यान से ज़रूर रखिएगा। ढक के भी आप पका सकते हैं। तो मैं इसी इसी स्टेज पे ये टमाटर और मिर्च का पेस्ट है, मैंने दो टमाटर किया है और चार से पाँच मिर्च डाला है मैंने। तो आप अपने, आपको कितना तीखा पसंद है उस हिसाब से मिर्च करिएगा। आपका बच्चे हैं मेरे यहाँ तो मैं ज़्यादा तीखा मिर्च नहीं डाली है। और आपके यहाँ अगर बच्चे अगर तीखा खाते हैं, बड़े तीखा ज़्यादा खाते हैं, तो इस हिसाब से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। और ये देखिए बहुत अच्छी टमाटर, मिर्च और सारा जो सामान है सब अच्छी तरह से मिक्स हो रहा है। और टमाटर को आप तेल छोड़ने तक पकाइएगा। तेल मैंने बहुत कम ही डाला है, लेकिन तेल छोड़ने तक आपको पकाना है। बहुत अच्छा इसमें ऐसा मुंजाने से बहुत अच्छा इसका टेस्ट आता है। और मैंने कई बार आपको बताया है कि टमाटर कभी भी डालिएगा तो तेल छोड़ने तक आप उसको पकाना है। आपको तेल, मसाला को, इसको टमाटर को अच्छी तरह से भूनने से इसका स्वाद बढ़ जाता है सब्ज़ी में। तो ये देखिए बहुत अच्छी तरह से भुन जा रहा है और आप चाहे तो ढक के भी पका सकते हैं। मैंने इसको इस समय खुला ही रखा है और इस तरह से पकाने से बहुत अच्छा इसका ये देखिए और इसका टेस्ट बढ़ते जाता है। बहुत कोई क्या करते हैं, बस इसी स्टेज पे टमाटर डालते हैं और भाजी डाल देते हैं, लेकिन नहीं, अच्छी तरह से भूनने से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और मैंने हल्दी डाला है, हल्दी मैंने एक चम्मच डाला है, छोटी चम्मच में एक चम्मच है ये। और इसको डालने के बाद अच्छी तरह से इसको भून दीजिए। और जो मैंने भाजी काट के धो के रखी हुई है, इसी समय आप इस भाजी को डाल दीजिएगा। और ये देखिए मैं थोड़ा सा इसको भूंज रही हूँ, नमक जो डाला हुआ है, और मैं भाजी को डाल दूँगी। और डालने के बाद इसको मैं ढक ढक के पकाऊँगी। तो ढक ढक के पकाने में कम से कम दस मिनट तो लगता ही है। तो इस भाजी को पूरा पकने में कम से कम पंद्रह मिनट मुझे पूरा तो पंद्रह से सत्रह मिनट पूरा लगा है। और ये अपना पानी भी छोड़ता है, तो इस वजह से ये अपने भाप में अपने पक जाता है, पानी में अपने ही पक जाता है। पहले आप इसको ढक ढक के पकाइएगा तो धीरे धीरे आप नमक डाल दीजिए दीजिएगा तो उसमें क्या है, भाप में तो पानी पानी निकलेगा ही और नमक रहेगा तो जल्दी सीझता है और सब्ज़ी जल्दी बन के तैयार हो जाएगी। और इसको ढक ढक के पकाइएगा तो और आसानी से पक जाता है। तो अगर आप खुला पकाइएगा तो पकान, पकने में बहुत समय लगेगा, इसलिए आप ढक के पकाइएगा तो बारह से सत्रह मिनट में आपका सब्ज़ी बन के तैयार हो जाएगा। और बस मैं ढक ढक के इसी तरह से इसको पकाऊंगी। और बीच बीच में मैंने इसको खोना, खोलना है, खोल खोल के ढक के देखना है कि इसमें ये कितना पका है। और मैं भी ढक देती हूँ और उसके बाद थोड़ी देर के बाद मैं जब इसको खोलूँगी तो ये आधा से ज़्यादा पक चुका है। ये देखिए अभी इसका पानी नहीं निकला है। और जब ये थोड़ी देर के बाद ऐसे करिएगा देखिए, और ये अभी थोड़ा टाइम लगेगा और बहुत ही सुंदर खुशबू आ रही है इसकी। और थोड़ी देर के बाद देखिएगा अब ढक के पकाई, क्योंकि इसको ढक के पकना पकाने से बहुत जल्दी ही सीज जाता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। और आप खुला पकाइएगा तो टाइम लगता है। आप चाहे तो थोड़ा क्रंची भी रख सकते हैं, लेकिन ज़्यादा क्रंची मुझे पसंद नहीं है। तो ये देखिए पानी पूरा छोड़ चुका है और ढक के ढका था मैंने। और ये देखिए बहुत अच्छा इसका कलर भी बहुत अच्छा है और स्वाद तो बहुत ही ज़बरदस्त है। और इसी तरह से आप इसको ढक के देखिए मटर मटर भी पूरी अच्छी तरह से दिखाई दे रही है, चना दाल भी पूरी अच्छी तरह से पक गई है। मटर को पकने में तो टाइम लगता नहीं है, लेकिन चना दाल को पकने में थोड़ा टाइम लगता है, क्योंकि मैंने चना दाल को भिगाया तो नहीं था, ऐसे ही डाला है तो उसमें थोड़ा टाइम तो लगेगा। और बाकी सब्जियों को पकने में देखिए, ये अब देखिए कितनी अच्छी तरह से पानी थोड़ा सूखा जैसे लग रहा है। आप चाहे तो इसी स्टेज पे इसको बंद करके आप सर्व कर सकते हैं। आप इसको रोटी के साथ, पराठे के साथ, पूड़ियों के साथ, चावल के साथ, किसी चीज़ के साथ खा सकते हैं। ये बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसका। टेस्ट बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। और आप एक काम करिएगा, इसी तरह से बनाइएगा और मेरे साथ कमेंट ज़रूर शेयर करिएगा कि आपको कैसा लगा। Thanks for watching my video. Bye.